Hello friends, welcome back to my channel. Friends, summer शुरू होते ही मच्छर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और इनसे बचने के लिए हम बाहर से महंगे महंगे लिक्विड खरीद के लेके आते हैं, लेकिन मैं आज आपको सस्ते में ही घर में बहुत बढ़िया लिक्विड बनाकर बताऊंगी जो हंड्रेड परसेंटेज वर्क भी करता है। मच्छर के काटने से हमें सौ तरह की बीमारियों का सामना भी करना पड़ता है। इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए खाली रिफिल। सबसे पहले फ्रेंड्स हमने क्या करना है कि कपूर की दो गोलियां ले लेनी है और इनका बारीक पाउडर बना लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो गोलियाँ ले ली है। अब मैं क्या करूँगी कि इसका बारीक पाउडर बना लूँगी। आपको भी इस तरीके की कोई पन्नी ले लेनी है और फिर पाउडर बना लेना है। कपूर की गोलियों का हमने बिल्कुल महीन पाउडर बना लेना है। फ्रेंड्स, मच्छर का काटना कई बार बहुत ज़्यादा घातक होता है और हमें सौ तरह की बीमारियों का सामना भी करना पड़ता है। तो मच्छर से बचने के लिए ये लिक्विड बहुत ही बढ़िया है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना और फिर मुझे कमेंट करके बताना कि ये आपके काम आया या नहीं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसका महीन पाउडर बना लिया है। अभी जो थोड़ा सा मुझे मोटा लग रहा है, मैं क्या करूँगी कि हाथ से इस तरह से उसको बरी कर लूँगी। मच्छर को भगाने के लिए हम बाहर से भी लिक्विड खरीद के लेके आ सकते हैं, लेकिन वो बहुत महंगे पड़ जाते हैं और ये सस्ते में ही बन जाता है। तो इसे बनाने के लिए हमें सिर्फ दो चीज़ें चाहिए, कपूर की गोली और तारपीन का तेल। तारपीन का तेल आपको बाहर मार्केट में बड़ी ही आसानी से मिल जाएगा, ये करियाने की दुकान पे भी मिल सकता है। देखिए जिस तरीके से मैंने बोतल के ढक्कन को खोला है, आपने भी इस तरीके से ढक्कन को पूरा खोल लेना है और फिर जो हमने कपूर की गोलियों का पाउडर बनाया है उसको इसके अंदर भर लेना है। जब आपने बोतल के ढक्कन को खोलना है तो चाकू का इस्तेमाल करना है, नहीं तो क्या है कि जो ढक्कन है वो आसानी से नहीं निकलेगा। लेकिन चाकू को आपने आराम से यूज़ करना है ताकि आपके हाथ में कहीं चोट ना लग जाए। फ्रेंड्स, इस लिक्विड से मच्छर तो भागेगा ही, साथ में मक्खियाँ भी भाग जाएगी। तो देखिए मैंने पाउडर को शीशे में भर लिया है। अब हम इसमें दूसरी चीज़ ऐड करेंगे, वो है तारपीन का तेल। फ्रेंड्स, मच्छर के काटने से क्या होता है कि तरह तरह की बीमारियां लग जाती है और फिर उनसे बचने के लिए हमें बाहर से महंगी महंगी दवाइयाँ लेना पड़ती है। तो इससे बचने के लिए ये बहुत ही बढ़िया तरीका है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। मच्छर काटना तो दूर आपके पास भी नहीं आएगा। मच्छर को भगाने के लिए ये बहुत ही बढ़िया असरदार रेमेडी है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। आप कहां कहां से और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताया करें, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस कोने में देखी जाती है। फ्रेंड्स, मक्खी मच्छर को भगाने के लिए हमारा बहुत ही असरदार लिक्विड बनकर तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। देखिए मैंने दो रिफिल तैयार किए हैं। Thanks for watching.